रीवा जिले का गौरव दिवस 25 सितंबर को मनाया जाएगा 25 सितंबर को बांड सागर का पानी पहली बार रीवा जिले में आया था जिसकी वज़े से आज पूरा जिला खुशाल है रीवा जिले का गौरव दिवस 25 सितंबर को मनाया जाएगा 25 सितंबर को बांड सागर का पानी पहली बार रीवा जिले में आया था जिसकी वज़े से आज पूरा जिला तुशाल है पूरा जिला हरा भरा है सोन नदी में बने देवलोन में बने पूल से बान सागर का पानी नहर के माध्यम से वीवा में पहली बार 25 सितंबर को आया था जिसके चलते गौरो दिवस 25 सितंबर को मनाया जाने का निर्णय किया गया है इस बारे में कलेक्टर रिवा मरोज पुष्प ने आज पत्रकारों को दी जान का रिए 25 सितंबर को रिवा नगर का गौरो दिवस पुष्प नियत किया है यह वो दिन है जब बान सागर से पहली बार बान सागर का पानी रिवा जिले में प्रवेश किया था और उसके कारण रिवा जिले में जो आर्थिक और सामाजिक सांस्रिटिक उन्नती हुई है उसको ध्यान में रखते हुए 25 सितंबर को रिवा नगर का गौरो दिवस मनाये जा रहा है आज इसके लिए बैठक की गई है और हम लोग बिविन तरह के आयोजन इसमें करेंगे उसके बारे में आपको प्यारों के माध्यम से हम विस्तार से जानकारी भी देंगे अगर चाहिए इसके बाद मानिय जन परतिनिदीयों के साथ और जो सांस्कृतिक लोग हैं नगर के उनके साथ और जो एंगी योज उनके साथ भी हम लोग इसकी बैठक के गई है झाल